जो शी में सिःत्मार्फी अपैक चलना कट्रोल स्टेटमेटक रागाए तो typing चलना का कNT्रोल थेटमेंट में अपने दो दीखते है तो contextrics यह था अगिस्टक लिंटकर सेस्टेटमें लिवलिया तक्र नशक्षकते पर वकंडिकर और सेवाई एक्जीक्यूट होगे, condition अगर false होगी तो इसके अंदर के statement एक भी execute नहीं होगे, आप जिसको लूप को चलाते कैसे तो इसकी initial value जो होती है, वो हम लूप के बाहर देते हैं, जहां पर हमें इस लूप को रोकना होता है, conditions देते हैं, increment और decrement हम कहां देते हैं, लूप के अंदर कर देते हैं, तो दिखे हैं, ईसकीतक एक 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 एक्जामपल से अपर समझते हैं, इसको हम कैसे यूजे करते हैं, तो C-Sharp अपन Оपन कर लेते हैं, जो भी अपने एक पुरणा परणा परणोर आपन ओपन कर ले तो C में आपको एक लूप प्रोग्राम हो माई लूप का एक डेमो देते हैं पन क्लियर तो वाइल लूप और डू वाइल लूप लगवाख सिमलर होते हैं बस अंतर यह होता है कि अगर वाइल लूप में कंडिशन टू होगी तभी स्टेटमेंट आपके ए आपके लूप लूप कराने यहां से ख्लोज कर लिक ठीक है अब अपन भाइल लूप के एक सिंपल से पहले प्रोग्राम देखते हैं जैसे अपन को मालो सबोस अब नंबर कराने है वारन से लेके 10 तर तो अपन भाइल लूप में कैसे प्रिंट कराएंगे तो इंट अपन एक i ले लिया ठीक है अब 1 से 10 तक नमबर प्रिंट कराने तो i equal to 1 यहां इनिशियल वैल्यू हमने कहा देगी starting वे वाइल क्या लगाएंगे लूब वाइल के अंदर हम condition लगाएंगे कहां भी लोगना i less than equal to 10 कहां भी रोगना है जहां i की वैल्यू कितनी हो जाए 10 के बरावर हो जाए तो अपने यहां पर प्रिंट करा लिया console.rightline कर देदिया इसके अंदर अपने देदिया console.rightline और इसके अंदर अपने देदिया i अब इस i में increment करके कहां तक पहुंचा ने 10 तक तो अपन कैसे से तक ने i plus i को अपने क्या कर दिया increment कर दिया क्लियर करन करा आया program यह देखिए प्रोग्राम हमारा यह देखिए बाट से लेके 10 तक नमबर हमारे पास यह प्रिंट हो के अब सबको दिखरा अब थोड़ा फॉंट और बड़ा कर लेते हैं आपको देखे सबको तो अपने इसका फॉंट ले लिया 36 ठीक है यह देखिए यह देखिए आपको दिखरा 1 to 10 अब इसी मालो आपको यह प्रोग्राम बनाना कि कोई नमबर इंपुट करें उसका हमारे प हैंगे अपने अपने हंगे इंटर दा सेकेंड शडिया अकेंटव यह चैनल एककल डॉंट टू मजोन डॉंट कर लेंगे इसको कंवेद्ट करा लेंगे इसमें इंट दॉट पार्ष तपर निया अपर लिए इंट डॉट पार्ष बस यहां पर क्या कर देंगे आई इंटू एपल टू एन प्रोग्राम कंपाइल किया अपने एंटर दायनी नमबर डाला हमने फोर यह देखिए फोर की टेबल को हाने पास आगेगी इसको एक तरीके से और अपन चलाते हैं जैसे अपन चाहते हैं कि जब तक ही टू होता रहे है तब तक ही हमारा लूप चलता है तो यह हमने कंडिशन स्पेस आपको बताया कि आप उल्टा सीधा किसी भी तरह से इसको चला सकते हैं यहां पर आई लेजिए और यहां पर क्या कर देंगे आई माइनस माइनस तो आप किसी भी तरीका से सको चला सकते है एक तरीका और वारे पास होता है कि हम चाहते कि यह स्टेट्मेंट हमारे टू होतेरह तब तक ही हमारे बस चलता रहे तो while look के अंदर हम इसके अंदर ये true statement भी पास कर सकते है, इसे हम ने दे दिया for example, while true, क्या दे दिया हम इसके अंदर true, तो इसके अंदर true condition, आप इसके अंदर जो भी statement डालोगे, वो सारे statement आपकी continue चलते रहे हैं, तो आपने आप इसे console.rightline, इसके अंदर आप इसे suppose दे दिया i equal to, sorry, equal to bracket में आप दे दिया है, 0, comma i की value को print करा लिया, i की value क्या कि आपने print करा लिया, अब आप इस i को रो, अगर अभी इसको चलाओ को तो यह कहां चलेगा, infinite चलेगा, कहां तक चलेगा, infinite तक चलेगा, तो कि i की value कोई value दोए नहीं, अगर आपके i की value यहां कितनी दे जीरो, कितना दे जीरो, तो देखिए चलता रहेगा, true, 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 true होता रहेगा, और यह loop आपका कहां चला जाएगा, infinite में चला जाएगा, अगर आप इस loop को रोकना चाहते हो, कि i की value, condition true और यह वो लूप चलना है, तो अब आप इसको रोकना चाहते हो, कि i की value जैसी 10 हो विरेक हो जाए, statement आपके क्या हो जाए, तो आपने यहाँ पर क्या कर दिया, i को प्लस प्लस, और आपको मालूब किसी statement से अबर terminate होना, तो हम किसका यूज करते है, break, तो i greater than equal to 10, और यहाँ पर आपने लगा जिया, किसका break, कितना लगा भी statement, अब जैसी i की value greater than equal to 10 होगी ये loop का क्या हो जाएगा, 10 तक चला, तो इस type से भी हम fault loop को चला सकते हैं, clear, यह हमारा किसका syntax हो गया, for loop का, इसका, for loop, clear, अब देखें, यहिए हम किसका use करते है, do while loop का, और किसका use करते है, do while loop का, तो यह while loop हो गया, अब यहां हम यूज करते हैं do while look, तो do while look कैसे यूज करते हैं, हमने आप यह int i equal to 0, अब do में जो conditions होती है, वो condition हमारी कहां थी, नीचे आती है, तेसलिए यह check up करता है, नीचे चलगता है, तेसलिए true or false हो, यह at one time आपका क्या होता है, execute होता ही होता है, तो मने आप यह console.write, कहां थे console.write, कहां थे console.write, यहां पर दिदिए i equal to, i की value कितनी दिदी हमने यहां पर 0, sorry, i की index कितनी पास कर दी हो, यहां पर हमने i को print करा लिए, और i हमने यहां पर कहा कर दी है, i plus plus, अब इस loop को रोकना है, तो currently bucket के बाद हम यहां लगाते है, while, कहां पर रोकना है, i less than equal to 10, और यहां से आप इसको terminate कर दी है, तो यह देखिए आपका, तो इसमें condition कहां चाहिक होती है, condition हमारी नीचे आती है, और तो इसलिए यह चाहिए condition true हो, चाहिए false हो, यह एक बार execute होटा है, जबकि while loop तभी execute होगा, जब उसकी दीगी condition आपकी क्या होगी, true होगी, नहीं तो while loop आपका execute नहीं होगा, clear, अब while loop को जैसे exit करना है, आपको क इसके आधार पर, आप चाहते हो, break statement के आधार पर इसको आपको क्या करना, exit करना, तो आप यहीं पर statement कैसे दे सकते इसको, if, क्या दे सकते हो, i greater than 5, जैसी i की value कितनी हो, 5, loop आपको क्या हो जाए यहां से, break तो आप क्या लगा दोगे, break statement, ठीक, आप दो statement यूज करते हो, break किसी statements अगर continue करना, तो आप महाँ पर क्या लगा सकते हो, continue नहीं तो आप क्या लगा सकते, break अभी देखे, 0 से लेके 5 तक हुआ, 5 के बाद इसने loop को क्या कर दिया, break कर दिया, अगर हम यहीं पर continue statements देने, क्या होगा, तो वह 5 को छोड़ के बाद के statement को क्या कर देगा, continue कर द सकते हैं, break statement या continue statement, break statement क्या होता है कि current statement से बाहर करने के लिए हम किसका यूज़ करते है, break statement, clear, तो यह हमारे पास कौन सा loop था, while और do while loop, clear, अब अपन क्या चलते हैं, अब अपन देखते हैं, nested looping, most important जो हमारे पास topic है, अब हमारे पास है nested looping, nested looping क्या होती है, कि जब ए हमारा क्या कहलाता है, nested looping कहलाता है, nested looping में देख्या होता है, कि outer loop, जैसे for example, एक skin पे आपको मैं आपे बताते हैं, कैसे इस कुछ-बूस करते हैं, जैसे अपने आपने या pointer, जैसे for example, for, जैसे हमारे पास है, यहाँ पे for, यह loop हमारा, clear, यह हमारे, अब इसी के अंदर ह हमने दूसरा loop लगा दिया, for, यह semi-colors, ठीक है, for, clear, तो यह जो हमारा loop कहलाता है, यह outer loop, यह inner loop, अगर यह outer loop एक बार चलने पर, inner loop, यह अपने कितने time, complete time execute होगा, कितने time execute होगा, complete time execute होगा, तो यह हमारा जब एक loop के अंदर, एक loop के अंदर, मतलब for while भी हो सकते है, for do while भी हो सकते है, for for भी हो सकते है, यह किसी loop के अंदर, जब एक loop के अंदर, दूसरा loop, कोई भी loop लगा देते हैं, तो वो हमारा क्या क्या कराता है, nested looping क्या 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 आपन चाहते हैं 1 i less than equal to 5 i plus plus ऐसे प्रिंट करना चाहते हैं और इसी के अंदर हमने लगा दिया आप 4 क्या लगा दिया 4 4 4 अब हमने जैसे दिए j equal to हम इसको भी क्या चाहते है j equal to 1 j less than equal to 5 और यहां पर कर दिया j plus plus अब यहां पर देखें हमने यहां पर दिया यह console.rightline अब इसको भी मैं आपको समझा लेता हूँ जैसे अबने console.rightline दे दिया और इसको अगरा भी रन करा देंगे तो देखें कैसे आप इसको कैसे करें करें तो आप इसको कैसे प्रिंट करें console.right यहां भी यूस कर देंगे और इन दोनों की दोनाई loop के अंदर क्या करेंगी console.right तो राइट लाइन यूस करने आपको क्या पास करना पड़ेगा तो आप से आप स्टार करना जाते हैं ऐसे प्रेंट करना जाते हैं फिर 13 14 15 16 तो आप यहां पर क्या दे सकते हैं जी क्या दे सकते हैं की लिए रंकरा दीजे अब यहाँए आपको 5 के जगब क्या करना पड़ेगा I , प्रिंट हो के आ गे आपके बाद अब इसी में आपको प्रिंट करना 11 फ्रिंट क्या कर लिए यसे प्रिंट होगें और अब इसमीह ऑप ca अब आप यहां पर क्या चाहते हैं, प्रिंट करना चाहते हैं, क्या स्टार प्रिंट करा चाहते हैं, तो आप स्टार भी दे सकते हैं, इस टार प्रिंट होगा, इस टार प्रिंट होगा, इस टार प्रिंट से आप इसको यहां पर प्रिंट करा सकते हैं, चलिए, अब अपन आपको नेस्टिलूपिंग से बताते हैं कि अपन क्या चाहते हैं कि कोई नंबर इंपुट करें और उन नंबर्स के अपन चाहते हैं कि प्राइम नंबर इंपुट करना चाहते हैं किसी भी दो रैंज के बीच में अपन प्राइम नंबर इंपुट करना चाहते हैं दो रैंज फुठा हुआए अधाइम करणें या फिर किसी पहली दा से सभ्षाएं नंबर्स ठ्रजे़ smys सभाए बाइक भूलए तेडिन एंसे सबनाव से भार्षण सब्सक्राइब तो आप कैसे बनाएंगे तो तो हमने आप ले लिए नम बन एक पैरेवल के नम एक आई एक अमने लिए ctr क्यानौ ctr कोमम इस टाइप से कोई हमने लिए और यह इक को लंबर कोईacy भी भी नमबर आप यहां से ले लिए ऐख ली फचाल यूजिन दिए उसके बाद हमने क्या किया? Starting아서, हमने यह रहेंज input करा लिए student से तो हमने यहाँ पर ST यहाँ पर देदिया हमने ST Number, क्या देदिया? एक हमने बना लिए ST Number किया ? ST मतलर Starting Number के लिए तो हमने यहाँ पर value point को कराई यह अपर देदी हमने enter the starting number जो भी आप चाहते है स्टार्टिंग नंबर या स्टार्टिंग रेंच ठीक है उसके बाद हमने क्या किया स्टी नंबर इक लिट लिए एक ले लिया दुसरा इसी तर हमने कर लिया एंटर दा एंडिंग रेंच एंडिंग कौन सी जो एंडिंग रेंच हो आपके पास तो हमने यहां पर स्टी जगए पर हमने क्या कर दिया एंड नंबर एंड एंड नंबर ठीक है क्लियर हमने यहां पर क्या कर दिया स्टार्टिंग जागे पर end जहां से आपको लूप को क्या कराना end कराना फिर हमने यहां पर लूप चलाया क्या चलाया लूप चलाया for for हमने दे दिया num equal to num equal to st number semicolon कहां तक num greater than equal to e number तक and num को हमने यहां से क्या करा दिया plus plus clear curly bracket अब इसके अंदर अगया हमने क्या लगाया for for हमने लगाया यहां पर हमने क्या किया i equal to 2 कहां सलाया prime number जब भी हम चेक करते हैं कहां सलाया 2 और just उसके हाप तक तो i less than i less than equal to num concept num divide by 2 just उसके हाप तक चले है num divide by 2 और यहां पर हमने i को plus plus प्राइम नंबर ऐसी चेक कराते हैं पर c में plus plus में विदाया था आपको यह दो से लेकर just उसके हाप तक हमने चेक करा लिया अगर कट जाता है तो वह number हमारा prime नहीं है तो हमने यह condition देदी if condition लगाया कि if क्या num modulus क्या i modulus i equal equal to अगर उसको 0 मिलता है तो क्या हो CTR CTR हमारा क्या हो जाए plus plus हो जाए जो variable हमारे पास है यहां पर कौन सा variable बनाए हमने CTR और CTR की value यहां पर हमने कितनी loop के अंदर कितनी 0 तो CTR हमारा यहां पर क्या हो जाए CTR प्लस प्लस CTR को मने एक increment करा दिया CTR को एक increment करा दिया और यहां पर हमने loop को क्या कर दिया break यानि statement को break कर दिया clear अब इन दोनों के बाद इन दोनों loop के बाद हमें यहां पर नंबर को print कराएंगी नंबर को में क्या करना print कराना तो हमने आप है क्या दे दिया, if, sorry, if ctr, ctr, क्या विलना, equal, equal to 0, end, end operator लगाई, end, कौन सा, num not equal to g1, num not equal to 1, तो इसका मतलब हमारे पास क्या है, अगर यह condition true होती है, तो num को हमें आज से क्या करा लेंगे, print करा लेंगे, तो हमने आपने दिया, console, console.write, console.write या write line जो भी आपने दिया, उसके बाद आपने इसमें क्या कर लेंगे, num को आपने क्या करा लेंगे, print करा ले, clear, इतना आपने एक प्रोग्रम यहां से बना ले, clear, अब इस प्रोग्रम को हम क्या करते हैं, compile करके रखा, हमने starting value डाल दी 1 end value डाल दी हमने 20 तो देखिए हमसे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 13, 17 यह देखिए हमारे पास दोनों के बीच में जितने prime numbers होते हों सारे number आपको यहांपे निकाल के इसने दे दिए यह देखिए simple सा concept लगा के हमने program यहांपे बना दिए यह एक्जाम में बहुत बार पूछा भी जा चुका है कि दो starting और end number के बीच में prime number छाडने का program बनाएंगे तो इस program का आप screenshot ले लिजिए सभी लोग और इस program को आप लोग कर लिजिएगा बहुत simple concept से बताया मैंने चलिए अब एक program और हम आपको बताते हैं जैसे कोई string आप input करें और उस string को reverse string आपको print करानी क्या कराने उसकी reverse string आपको print करने का program आपको बनाना है clear तो एक उसको भी अपन देख लेते हैं फिर आँगे चलेंगे पन इसको अपन सबको डिलीट कर देते हैं इसी में बता देते हैं क्या program अपने पास क्या है कि कोई भी number input करें उस number का अपने पास string वह आना ची क्या आना ची reverse analogy तो अपने क्या किया string दो variables बना लिए अपने string दो variable एक str और एक हमने बना लिया इसका क्या नाम reverse नाम से किस नाम से reverse नाम से उसकी अद हमने क्या किया रेविक पल्टू हमने यहाँ पे empty string assign कर दी empty string और str में value input कर आ लिए हमने यहाँ दे दिया console.rightline enter the any string enter the any string enter the any string semicolon से यहाँ पे हमने टर्मिनेट किया semicolon से क्या कि हमने यहाँ पे terminate करके str में value को input कर आ लिया console.readline क्या किया console.readline value क हमने यहाँ से input करा लिया उसके बाद हमने एक variable बना लिया एक int a यह हमने लिया इस integer type कर अब हमने जो string input की उसकी length return में खरवानी तो a equal to value किसमें input की str dot length हमारे पास built-in function length minus 1 minus 1 इसली करते हैं जब हम input करते हैं तो एक character हम आगे चले जाते हैं उसको पीछे ले आए minus 1 और यहाँ पर में लगा दिया while loop लगा है while कहां तक चलाना आपन को जब तक इसकी value पन आये greater than एक equal to zero नहीं मिल जाती कहांने तक जीन जीरो तक नहीं मिल जाती उसके आद हमने यहाँ पर क्या करा दिया reverse जो हमने variable बनाया equal to reverse plus plus str और equal to इसमें हमने पास कर दिया a क्या पास कर दिया a value पास कर दिया तो a के character लेके इस reverse string में क्या करता जाएगा वह assign करता जाएगा last लास्ट में हमने आके console. इस value को हमने क्या करा लिया print करा लिया तो हमने इसको print करा लिया कौनसी वार्य रिवर्स में clear अब semi-colonics को टलने अब इस program को run करते है enter the any string आपने डाल दिया RAM तो देखे इसने enter the RAM थोड़ा से फस राय प्रोग्रा क्योंकि हमने यहां पर a को minus minus नहीं किया decrement नहीं किया a minus minus हमने यहां पर डाला RAM तो देखे राम का लिटा उसने हमने डाला यहां पर दुशियन्थ देखे दुशियन्थ का उल्टा उसने कर दिया तो इस टाप से हम किसी number को reverse को किसी string को हम क्या वनास कर सकते हैं reverse करने का भी program हमने आपको यहां पर बताए तो यह कुछ examples हमने आपको दिये इन examples को आप लोग कर लीजिएगा कोई प्राब्लम आए तो आप बताईए अब नेस्ट अपन दूसरा concept अपन चलेंगे नेस्ट क्लास होगे उसमें पन पढ़ेंगे आरें थैंक यू